आज आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा ना खाने में क्या बनाए, तो ये रेसिपी आपके लिए है जिसमें हमने कुछ भी एक्स्ट्रा और स्पेशल Ingredients का यूज़ नहीं करा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डाल देंगे 2 बड़े चम्मच refined oil और जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा उसमें हम ये डाल देंगे पौनी चम्मच जीरा और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधी सी चम्मच हींग। इन दोनों को हम अच्छे से भुन लेंगे, मिक्स कर लेंगे और 3-4 मिनट के बाद जब ये हमारा भुन गया है मसाला, इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च और प्याज। मैंने इधर एक शिमला मिर्च और एक ही प्याज ली है। इनको मैंने क्या कर लिया है, स्क्वायर चॉप कर लिया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा बड़ा बड़ा, और हमने इसको स्क्वायर स्क्वायर चॉप कर लिया है। और इसको भी हम अच्छे से क्या कर लेंगे, भुन लेंगे। इसको हमें सिर्फ क्या करना है, सौटे करना है, ज़्यादा गलाना नहीं है, जिससे क्या होगा हमारी सब्जी में क्या आए, क्रंचीनेस आए प्याज और शिमला मिर्च की। तो ये 3-4 मिनट के बाद हमने इसको कढ़ाई में से निकाल लिया सारे मसाले को। अब ये हमारा तेल और जीरा का मसाला बचा ही है, तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक प्याज और ये अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने इधर प्याज को बिल्कुल छोटा छोटा चॉप कर लिया है और अदरक लहसुन का पेस्ट भी ये 1 से 1.5 चम्मच है। इसको हम क्या कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। आपको ज़रूरत लगे तो आप इस स्टेज पे फिर से थोड़ा सा तेल ऐड कर सकते हो, जैसे मैंने ऐड करा है। तो इसको अच्छे से आप क्या कर लो, भून लो। ध्यान रखना बिल्कुल तेज़ गैस पे मत भूनना और बिल्कुल स्लो पे भी मत भूनना, मीडियम सी आप अपनी आंच रखना। और फिर इसी में हम डाल रहे हैं ये 1 चम्मच कश्मीरी मिर्च। इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत बहुत अच्छा कलर आएगा, बिल्कुल बाज़ार जैसा, और टेस्ट में भी ऐसी बनेगी। अगर आपके मेहमानों को आपने ये सब्ज़ी खिला दी तो उनको तो पक्का लगेगा ये बाज़ार से ही आई है। तो ये हो गई टिप नंबर 1। इस स्टेज पे ही आपको क्या करना है, मसालों को ऐड कर देना है ताकि हमारे सारे मसाले अच्छे से भुन जाए। तो मैंने आधी सी चम्मच इसमें हल्दी डाली और पौनी सी चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच के आसपास मैंने इसमें डाल दिया धनिया पाउडर। और सब मसालों को अच्छे से भुन लो। और आपको थोड़ी सी पानी की नीड लगे तो बिल्कुल थोड़ा सा आप डाल दो, मतलब कि आधी कटोरी सा, और इसको अच्छे से भुन लो। इससे हमारे सारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे और इससे हमारी सब्जी का जो कलर आएगा ना, वाह भाई वाह, सारे बोलेंगे वाह भाई वाह।
अब सब्जी को और भी चटपटा बनाने के लिए इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्चें। हमारे घर में हम हरी मिर्चों को ऐसे ही खाते हैं, आप चॉप करके भी डाल सकते हैं। और ये मैंने ले लिए थे 2 टमाटर, जिनको मैंने अच्छे से पीस लिया है। और या फिर आप इसको ग्राइंडर में अच्छे से चॉप कर सकते हो या फिर इसको मिक्सर में क्या कर सकते हो, प्यूरी बना सकते हो। और फिर इधर हम इसको अच्छे से क्या कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से हमने क्लीन कर लिया, थोड़ा सा पानी डाल के, है ना, ताकि सारा टमाटर हमारा इसमें आ जाए। और फिर 5 मिनट टमाटर के भुनने के बाद इसमें हम डाल रहे हैं 1 चम्मच बेसन। बेसन से क्या होगा, हमारी सब्जी में एक अलग ही टेस्ट आएगा और एक अलग सा फ्लेवर आएगा जो कि आपकी सब्जी को सबसे हटके बना देगा। तो इसको भी हम अच्छे से क्या कर लेंगे, भून लेंगे। एक होता है भुना हुआ हमारा ये क्या बोलते हैं इसको, बेसन, और एक बिना भुना हुआ। तो मैंने बिना भुना हुआ लिया है। तो अगर आपका भुना हुआ है तो सिर्फ 2 मिनट के लिए आप इसको अच्छे से मिक्स कर लो, नहीं तो 5 मिनट इनफ है। और एंड में हमारा आता है सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जो कि है घर की फ्रेश मलाई। तो इसको भी हम अच्छे से क्या कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखना गैस अपनी मीडियम ही रखना और इसको अच्छे से हमें उस टाइम तक मिक्स करना है जब तक हमारा जो ये मलाई है तेल नहीं छोड़ देती। आप खुद ही बताओ, कुछ भी एक्स्ट्रा हमने इसमें यूज़ करा जो कि कुछ अलग है या आपको स्पेशली मार्केट से लाना पड़ेगा नहीं ना। तो इधर मैंने लिया है 3 चम्मच मलाई, जैसे कि आप लोगों ने देखा, और इसको हम अच्छे से क्या कर रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं। और जब हमारा ये अच्छे से मिक्स हो जाए, 5 मिनट हो चुके हैं, इधर हमारा मसाला पक चुका है। तो जो हमने प्याज और शिमला मिर्च को अलग निकाल के रखा था इसमें हम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अब हमारी सब्जी बनने वाली है। तो इससे क्या होगा, हमने जो अलग निकाल के रखा था आपको अलग सा ही टेस्ट आएगा प्याज और शिमला मिर्च का। अब इधर मैंने डाल दिया ये आधा कप पानी और इसको मैं 5 मिनट तक सब्जी को पका लूँगी। या आप अपने हिसाब से पका सकते हैं, आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला पसंद है तो बिल्कुल 2 मिनट के लिए पका लो, और अगर आप लोगों को थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा पसंद है तो आप 5-7 मिनट के लिए पका लो। एंड में हम इसको गार्निश कर देंगे अपने धनिया पत्ती से, और ऊपर से मैं डाल रही हूँ इसमें मलाई। और ये देखो सब्जी का कलर, सब्जी का टेक्सचर है ना, बिल्कुल बाज़ार जैसी लग रही है और बिल्कुल मिनटों में ये सब्जी तैयार है। कोई भी एक्स्ट्रा आपको एफर्ट नहीं करनी। और ट्रस्ट मी, इतनी यमी बनी थी, इतनी यमी बनी थी, सब ने रोटी एक्स्ट्रा खाई है। तो ज़रूर ट्राई करना। Thank you.